आज रायपूर में मान्य प्रधान मंत्री जी के कार्टम में सामिल होने के लिए मेरे संस्थिय छेत्र के ग्रामिड करकरता आ रहे थे रास्ते में एक्सिडेंट हुआ जिसमें तीन लोगों की रित्वी हो गई छेल लोग घायल हुए थे और बस में जितने लोग बैठे थे उनको कम चोटे आई थी जिनका प्रात्मी कुक्चार करने के बाद उनको घरों तक छोड़ दिया गया आज आपने देखा होगा मेडिया में आज कि मान्ये प्रधान मंत्री जी ने मंच में सबसे पहले इस घटना का जिक्र किये जो आज हमें छोड़ कर चले गए उनके प्रति गहरी शवेदना ब्यक्त किये धायलों के इलाज के लिए उन्होंने कहा और परिवार जनों के लिए सांत्वना भी दिये भारत सरकार के स्वास्त मंत्री डाक्टर मंसुक माडविया जी रैपूर में है उन्होंने सिधे डाक्टरों को नेटेशित किया है इसके साथ ही मेरे मंत्राले के इस्टाप के लोग भी सुबब पाच बजे से घायलों के सहियों के लिए लगे हैं और जैसे ही कारक्रम खतम हुआ पूरी भारती जनता पार्टी इस पे लग गई सर्गुजा संभाग के संगठन प्रभारिश संजे सरवास्तो जी उस कारक्रम में सामिल भी नहीं हुए सीधे सूरसपूर के लिए निकल गए जैसा कि आपने सरकारी सहाइता के लिए कहा है तो भारती जनता पार्टी अपनी ओर से पास-पास लाख रुपए की घोश्रा की है विसके साथ मैं आप सब मेडिया के सामने भी कहना चाहरे हूं कि इनके इलाज में जो भी खर चाहेगा इलाज जहां भी होगा चाहे देखिए बस में नहीं थे पर जिनों ने सिना जब घटना घटी उनको फोन गया घटना के बाद यहां पर आए अब बस जो जानकारी हमें मिली है कि प्राइवर को कुछ अपकी आ गई और उसने चलती हुई बस को सामने खड़े ट्रक में मार दिया और इसमज़े से वहां पर बड़ी दूर कटना घट गई